कोरोना महमारी से निपटने के लिए दुनिया भर के देश इसका वैक्सीन बनाने में जुटे हुए हैं वही वर्ल्ड हैल्थ और्गिनाइजेशन समय समय पर कोरोना वारस पर अलग-अलग बाते कहता शुरू से ही निज़रा रहा है और अब हाल ही में डबल्यो आचो का कहना है कि कोरोना वैक्सीन कोई जादोई गोली नहीं है जो पलक जबकते ही कोरोना वारस को खत्म कर देगी जब से कोरोना का कहर दुनिया पर चाया है तब सही डबल्यो आचो इसको लेकर अलग-अलग बाते गहता नज़रा रहा है इससे पहले भी डबल्यो आचो ने कहा था कि ज़रूरी नहीं कि वैक्सीन वारस को जड़ से खत्म कर दे वहीं कुछ समय पहले डबल्यो आचो ने कहा था कि अब हमें कोरोना वारस के साथ रहना सीखना होगा बता दें कि हाल ही में रूस ने वैक्सीन बना लेने का दावा किया है और अब आने वाले 12 अगस्त को रूस अपने वैक्सीन का पंजिकरन भी कराने जा रहा है और ऐसे समय में डब लिया चुका ये कहना कि वैक्सीन कोई जादोई गोली नहीं है जो वायरस को खत्म कर दे ये थोड़ा अजीब लगता है क्योंकि दुनिया भर के तमाम देश को रूना का वैक्सीन बनाने में जोटे हुए है और इस बीमारी से निजात पाने की तमाम को शिशिंग की जा रही है subscribe our channel and press the bell icon for more updates